अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का संदेश थोड़ा कड़वा ज़रूर है, लेकिन बोलना हमारी मजबूरी है। जहां आज पूरी दुनिया और पूरा देश इस कोरोना महामारी से जूझ रहा है, एक जंग लड़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ समाज का एक छोटा सा तबका, समाज के चंद दलाल लोग इस पर भी राजनीति कर रहे हैं। दोस्तों, अलहाज इजहार असफी साहब एक विधायक ज़रूर हैं, लेकिन उससे पहले वो किसी के पिता हैं, किसी के पति हैं और किसी के सर का सहारा है। और बाहैसियत एक औलाद मैंने उनसे मिन्नतें की है, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो अपनी हिफाजत खुद करें, अपने को आइसोलेट रखें, पब्लिक प्लेसेस में ना जाएं, क्योंकि अगर वो सेहत से रहेंगे तभी वो आप सबों की और हमारी हिफाजत कर सकेंगे, हमारी खिदमत कर सकेंगे। मैं उन दलालों से कहना चाहता हूँ कि अगर सवाल पूछना ही है तो अपने बापों से पूछो जो दिल्ली और पटना में बैठे हैं, जो इसके पूरे पूरे ज़िम्मेदार हैं। वो अपने लोगों को नहीं बचा पा रहे हैं, अपने मंत्रियों को नहीं बचा पा रहे हैं, अपने प्रशासन के लोगों की जान नहीं बचा पा रहे हैं। अरे हम इतनी सा विधायक हैं, हमारी हैसियत क्या है, हमारी औकात क्या है, हमें जो करना चाहिए हम वो कर रहे हैं। प्रशासन के संपर्क में लगातार हैं और उनसे भीख मांग रहे हैं कि लोगों की सहायता करें जहां तक वो कर सकते हैं, लेकिन ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। पूरे देश का यह हालात है दोस्तों। अगर सिर्फ हमें चंद जगहों पर जाकर कुछ फोटो लेकर के फेसबुक में चिपका देने से अगर इस समस्या का हल निकल जाता फिर तो कोई बात नहीं थी, हम भी करने को तैयार हैं, लेकिन ऐसे करने से इस समस्या का हल नहीं निकलेगा। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि पिछले बार अलहाज इजहार असफी साहब ने कितने सामान बांटे थे, इस बार क्यों नहीं बांट रहे हैं। हलाल के कमाए हुए पैसे उसके सामान बांटे थे। अल्लाह ने हैसियत दी है, हालात ठीक हो जाए, ज़रूरत पड़ी तो उससे भी ज़्यादा बांटूंगा इंशाअल्लाह रहमान। बस आप लोगों की दुआ की ज़रूरत है। और कुछ लोग, कुछ दोस्त लोग एक जायज़ सवाल भी पूछ रहे हैं कि हमने एम्बुलेंस देने की बातें कही थी, वो क्यों नहीं दिया। हमने कहा था छः महीने के अंदर मैं दूंगा इंशाअल्लाह, और वो दूंगा। अभी तो हमारे छः महीने भी नहीं हुए हैं, इस बीच में कोरोना आ गया, थोड़ा वक्त का इंतज़ार कीजिए। अपने वादे से पीछे नहीं हटूंगा, ये मेरा वादा है आपको। अल्लाह ने इतनी हैसियत दी है, आप लोगों की दुआ के कारण उसको करने के लिए सक्षम हूँ, वो ज़रूर करूँगा। बस इन दलालों से दूर रहें, इन दलालों को भौंकने दें, चिल्लाने दें। उनका काम ही ये है, क्योंकि उनकी दलाली रुक सी गई है, आमदनी का कोई जरिया नहीं है, बस उनका यही काम रह गया है। उनके लिए भी हम अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनको हिफाजत से रखे, आप सबों को भी हिफाजत से रखे। हमारे लिए और हमारे परिवार के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह सही सलामत इस समय को पार कर दे।